नमस्कार साथियो, जिक्स कटिंग करनी है, तो आप इस तरीकी का मुसीन है, तो बड़ी आसानी से कर सकते हो, लेकिन इसमें भी दो-तीन चीजे जो है, बहुत जानने लागे, आप देख सकते हो, यहाँ पर नुख है, यह मसीन है, यह मसीन का फर्मा है, जो बड़ा बनाया ग है, यह फाइनल कटिंग के बाद में कुछ ऐसी दिख रही है, अब इंस्टोलेक्शन के बाद में कैसी दिखती है, वो भी मैं आपको वीडियो में जरूर बता है, यह हमारे रेग्यूलर, जो चार इंच बाइ, पौने तीन इच बाइ, पौने नव इंच की इंट आती है, थोड़ी अच्छे वाली है, अब इसको कटिंग करना है, तो इसमें दिक्कत क्या हैगी, यहाँ पर आप लेख सकती हो, यह हमने 15 इच की कटर इंस्टोल की है, 16 इच की भी होगी, तो भी दिक्कत रहेगी, यह आपको यह वाइसर कम बनाना पड़ेगा, यह कटर बड़ी ल तो पंद्रा इच से बड़ी इसमें इस्टोल नहीं हो रही, अगर 16 इच की भी होती है, तो भी कटिंग नहीं होगा, यह वाइसर छोटा करने पड़ेगा, पंद्रा इच में कटिंग करना है, तो कैसे कर सकती हो, आप देख सकती हो, आप देख सकती हो, यहाँ बड़ी आब सकते दीजी पिए हो जाती हैं।— कि यह खान ऐounds पर्मे उसी सी खोलका आचे दिए घ्र हो जाती है पेली-दार करा पेज चाहिछ पीए जाती दानी फनों हुटिस्टेइपाथ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो इस मसीन में या इस जैसे मसीन में अगर जिक्स कटिंग करनी है तो दो चीजों का जरूर ज़ायो रहना है पहला तो यह वाइसर है इससे यह पट्टी छोटी हो जानी चाहिए यह बहुत जरूरी अगर यहाँ पट्टेच होता है यह वाइसर से अगर बड़ी हीट रहेगी इतनी तो यह कभी कटिंग नहीं करती है यह चोटी होनी चीए दूसरा यह जो पीछे का यह सपोर्ट है यह पूरा दिखाओ तो इसकी चोड़ाय आप देख सकती हो चोड़ा और यह चोड़ा एक मारबल के पत्थर के साथ में मैंने यह चोड़ाय वाला बनाया है ताकि जब यह ब्रिक्स कटिंग होती है तो वाइब्रेट ना हो इसको बिल्तु चिपक के रहे वरना क्या यह उपर वाला पीस ऐसे हिलता रहेगा तो यह कभी कटिंग नहीं होती है दोस्तो तो यह वही पीस है और यहाँ पर हम दुबारा एक बार कटिंग करके अब देख है एक मेजर मेट में नहीं होगी एक साइड बड़ी होगी एक साइड छोटी होगी अगर यह पत्थर नहीं लगाया तो तो यह पत्थर बहुत ज़रूरी है दोसे थारे खुद़ झाँ तो. झानले रहीं होगी रज स्च警校 फिर्लेजर उभारी होगी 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 पीजर्वारी होगी होगी तोसे बारी ही наз waffle तो ब्रिक्स इंस्टल हो जाने के बाद बहुत ही अच्छी लग रही है लुकवाइस आप देख सकते हो अभी फाइनल फिनिसिंग इसका बाकी है यह इंस्टल हो चुकी है इसके बाद में जॉइंड करटिंग आएगा सफाय आएगी और क्यामिकल कोटिंग आएगा आप ब्र देख सकती हो यहाँ पर इंस्टल हो चुकी है इसके जॉइंड करटिंग का काम सुरू है उसके बाद में सफाय और केमिकल के बाद इसका फाइनल लुक कैसा आता है तो उसके लिए पार्ट टू का इंतजार करें बहुत ही जल्द आपको पार्ट टू भी देखने को मिल जा ठेंक्स पर वाचिंग धन्यवादार सबका